नमस्कार दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube channel Khao Banao Kitchen में। आज मैं शेयर करने वाली हूँ यूपी, बिहार, बंगाल की बहुत ही फेमस पसंद की जाने वाली मिठाई launglata. बनारस में तो ये खूब पसंद की जाती है। तो जब कभी भी आप बनारस जाएं तो वहाँ गर्मा गर्म launglata ज़रूर खाएं, खाकर मज़ा ही आ जाएगा। तो चलिए बनाते हैं बिल्कुल ही बनारसी स्टाइल में गर्मा गर्म launglata. तो इसके लिए सबसे पहले हम चाशनी तैयार करेंगे। तो हम एक बर्तन में लेंगे एक कटोरी चीनी और पौना कटोरी इसके अंदर में पानी डाल करके आंच पे चीनी को पकाएंगे, इसकी चाशनी पकाएंगे। तो इसे चलाते हुए हम पकाएंगे और इसके अंदर डाल देंगे कुछ केसर के धागे। साथ ही इसके अंदर खुशबू खूब बढ़िया है तो इसके अंदर डालेंगे एक चम्मच केवड़ा जल। आप चाहें तो इसके अंदर गुलाब जल भी डाल सकते हैं। साथ में ही चाशनी का कलर अच्छा आए, दिखने में अच्छी लगे launglata, तो इसके लिए हमने एक पिंच इसके अंदर में फूड कलर डाला हुआ है। तो जब चाशनी थोड़ी सी गाढ़ी हो जाए तो हम आँच को बंद कर देंगे। इसके लिए हमें एक या दो तार की चाशनी नहीं चाहिए, बस हल्की सी गाढ़ी चाहिए। इस तरह से इसे उंगली में आप देख लें, सटा करके जब चिपचिपी से लगने लग जाए तो आंच को बंद कर देंगे। तो चाशनी तैयार हो गई है। क्योंकि चाशनी जब ठंडी हो जाएगी तो थोड़ी सी चाशनी गाढ़ी हो जाती है। तो अब इसे हम एक साइड में रख लेंगे चाशनी को। तो मैं भूल गई थी ये बताना कि हमने इसके अंदर में येलो फूड कलर एक पिंच डाला हुआ है। अब लौंग लतिका बनाने के लिए हम बनाएंगे मैदे का डो। तो हमने एक कटोरी मैदे में एक पिंच के बराबर में नमक डाला हुआ है और इसे मैदे में बढ़िया से मिक्स कर लिया हुआ है। और इसके बाद इसके अंदर पाँच से छः चम्मच हम देसी घी को पिघला करके मैदे में मोयन लगाएंगे। इसके अंदर हम सोडा वगैरह नहीं डालेंगे और घी का मोयन बहुत अच्छी तरीके से मैदे के अंदर में मिक्स करेंगे। इसे हम हाथों से बढ़िया से मिक्स करेंगे। बहुत सारे लोग सोडा वगैरह इसलिए डालते हैं जिससे कि launglata खूब खास्ता बने, लेकिन हम मोयन डाल के ही इसे खास्ता बनाएंगे जिससे कि launglata का टेस्ट खूब बढ़िया आएगा। जब इस तरह से बाइंड होने लग जाए तो समझ लीजिए कि मोयन खूब अच्छे से मिक्स हो चुकी है। अब इसे हम थोड़ा थोड़ा सा पानी डाल करके इसका एक सॉफ्ट सा डो बनाएंगे और पानी हम इसमें डायरेक्ट नहीं डालेंगे, बल्कि हथेली में ले करके थोड़ा थोड़ा पानी ही इस्तेमाल करेंगे, जिससे कि एकदम इसका डो गीला न होने पाए और ना ही बहुत ज़्यादा हार्ड चाहिए। बिल्कुल ही मीडियम, जैसे हम पूड़ी पराठे का बनाते हैं उसी तरीके से सॉफ्ट इसका डो तैयार कर लेंगे। तो आप देख रहे होंगे कि जब भी मैं पानी मिला रही हूँ तो हथेली में ले कर के ही थोड़ी थोड़ी मात्रा में ही मिला रही हूँ। इससे इसका मैदे का डो बहुत ही परफेक्ट सा बढ़िया सा बन के तैयार होगा, क्योंकि हाथ से पानी मिलाने पर अंदाज़ मिल जाता है कि कितना पानी इसके अंदर चाहिए। तो डो मेरा तैयार हो गया। अब हम इसे रेस्ट के लिए रख देंगे थोड़ी देर के लिए, दस से पंद्रह मिनट के लिए।
तो अब launglata बनाने के लिए हम स्टफिंग तैयार करेंगे। तो एक बाउल में हमने एक कटोरी खोए को लिया हुआ है। अब खोए को हम बढ़िया से चूर कर लेंगे। इसके बाद इसके अंदर मिक्स करेंगे हम कुछ मेवे। तो हमने आठ से दस बादाम एक मिक्सी जार में डाला हुआ है। साथ ही में कुछ काजू के टुकड़े आठ से दस और एक चम्मच इसके अंदर हम चीनी मिक्स करेंगे। साथ ही में वन फोर्थ चम्मच हम इलायची पाउडर डाल करके इन सारी चीज़ों को दरदरा सा पीस लेंगे ताकि मेवे के अंदर में खूब बढ़िया से इलायची पाउडर और चीनी साथ ही साथ में मिक्स हो जाए। इसमें हम चीनी बहुत ज़्यादा मात्रा में नहीं डालेंगे, बस थोड़ी सी हल्की सी चीनी हमने डाली हुई है और सारी चीज़ों को पीस करके दरदरा खोए के अंदर में बढ़िया से मिला लेंगे। और इसके बाद इसके अंदर एक चम्मच डालेंगे सूखे नारियल का बुरादा और सारी चीज़ों को खूब बढ़िया से मिक्स करके हम इसकी स्टफिंग भी हमने तैयार कर ली हुई है। तो launglata का टेस्ट तभी बढ़िया आएगा जब उसकी स्टफिंग बढ़िया होगी और थोड़ा ज़्यादा मात्रा में होगी, तभी उसका टेस्ट खुल के आएगा। अब हम फाइनली launglata को तैयार करेंगे। तो इसके लिए सबसे पहले हम अपने डो को एक चकले पर रख करके खूब बढ़िया से मसल के चिकना कर लेंगे और उसके बाद इसकी छोटी छोटी सी लोई तैयार करेंगे, जैसे कि हम पूड़ियों की तैयार करते हैं बिल्कुल ही सेम तरीके से, बल्कि उससे थोड़ी सी छोटी ही लेंगे, क्योंकि मैदा का डो होने की वजह से जब हम इसे बेलेंगे तो मैदा श्रिंक कर जाता है, तो इसकी पूरियाँ थोड़ी मोटी हो जाएंगी। और इसे हमने बिल्कुल ही पतली पतली ही बेलना है, पतली होगी तभी launglata खस्ता बन के तैयार होगी, नहीं तो मोटी मोटी launglata खाने में अच्छी नहीं लगेगी। इस तरह से हम इसकी पतली पतली सी पूड़ियाँ बेल के तैयार कर लेंगे और फिर उसके बाद इसकी स्टफिंग करेंगे। तो मैं दिखा रही हूँ कि मैं इसे कितना पतला बेल रही हूँ, क्यों कि पतला बेलने के बाद भी जब हम इसे रखेंगे तो थोड़ी सी ये श्रिंक कर जाएगी, थोड़ी सी मोटी हो जाएगी, तो इसलिए इसे थोड़ा सा पतला ही बेलें। इस तरीके से इसकी पूड़ी तैयार करने के बाद इसके अंदर हम खूब बढ़िया से स्टफिंग रख के ऊपर से नीचे की ओर मोड़ देंगे और इसके बाद थोड़ा सा पानी लगा के नीचे से ऊपर की ओर हम दोबारा इसे फोल्ड कर देंगे और फिर इसकी स्टफिंग को दबा देंगे और फिर नीचे और ऊपर से दोनों ओर से खूब अच्छी तरीके से दबा करके नीचे वाला हिस्सा हम अंगूठे के या उंगली के बीच में रख करके ऊपर से फिर मिला देंगे और इसका मुंह दबा देंगे। ये काफ़ी अच्छे से इस तरह से हम इसे बंद कर देंगे और ऊपर से एक लौंग लगा देंगे। तो एक दूसरी भी मैं बना करके दिखा रही हूँ, इसके बीच में भी आप देख सकते हैं होल।
तो इसमें स्टफिंग को हम बिल्कुल ही बीचों बीच ही रखेंगे, तभी launglata बढ़िया से बनेगी। तो बीच में स्टफिंग रख के इसके आप चारों ओर चाहें तो इस तरह से भी पानी हल्का सा लगा करके ऊपर से नीचे की ओर मोड़ दें, ये बढ़िया से चिपक जाएगी। ज़रा भी launglata की स्टफिंग बाहर नहीं आएगी। और फिर नीचे से ऊपर की ओर इस तरह से मिलाते हुए इसका मुंह दबा देंगे। तो इसके स्टफिंग करने के बाद इसे चारों ही ओर से हम खूब बढ़िया से इसका मुंह दबाएंगे, जिससे कि इसकी स्टफिंग बाहर न आने पाए। इसके बाद इसे उठा करके हम हथेली से थोड़ा सा दबा देंगे, जिससे इसके अंदर की एयर निकल जाए। और फिर इसके नीचे वाली साइड को उठाकर ऊपर वाली साइड से हम इस तरह से बीच में उंगली लगाते हुए मिला लेंगे। इसके बाद इसके ऊपर एक लौंग लगा देंगे। तो देख सकते हैं कि launglata कितने बढ़िया से स्टफिंग करके भी तैयार हुआ है, बिल्कुल ही बाज़ार के तरीके से। तो launglata की स्टफिंग करने के बाद अब इसे हम फ्राई करेंगे। तो इसके लिए हमने अपनी आंच पे घी को पहले ही गर्म करके रखा हुआ था और घी को हमने बिल्कुल ही धीमी आंच पे ही गर्म किया हुआ था। तो घी में एक एक launglata को डाल करके हम इसे अलटते पलटते हुए बिल्कुल ही गोल्डन होने तक फ्राई करेंगे, क्रिस्पी होने तक। जैसे कि हम समोसे वगैरह तलते हैं, बिल्कुल ही सेम तरीके से इसे भी फ्राई करेंगे, बिल्कुल ही धीमी आंच में। इसे पकने में कम से कम 10 से 15 मिनट की टाइम लग जाएगी, तभी ये खस्ता बनके तैयार होगी। इसे तेज़ आंच में अगर हम तल देंगे तो ये मुलायम मुलायम सी रहेगी, ऊपर से तो देखने में लाल हो जाएगी, लेकिन ये खस्ता नहीं होगी। तो इसे खस्ता बनाने के लिए बिल्कुल ही सब्रपूर्वक हम इसे धीमी आंच में ही फ्राई करेंगे। जब launglata खास्ता होगी तभी खाने में भी अच्छी लगेगी, नहीं तो वो ढीली ढीली सी लगेगी। तो एकदम करारी क्रिस्पी गोल्डन कलर की ये फ्राई हो चुकी है। अब हम इसे निकाल के हल्की गर्म चाशनी में ही डालेंगे, ठंडी चाशनी में नहीं डालेंगे, नहीं तो ठंडी चाशनी होगी तो ये सोख नहीं होगी। तो इसे 4 से 5 मिनट हम चाशनी के अंदर अलटते पलटते हुए चाशनी सोख होने के लिए रख देंगे। इसके बाद मैं दूसरा बैच भी तैयार करके दिखला रही हूँ। ये भी कितना बढ़िया से खास्ता खास्ता सा एकदम गोल्डन कलर में बनके तैयार हुआ है। तो अब इसे भी हम चाशनी में डाल देंगे और पहले वाले को निकाल लेंगे। तो इसे भी चाशनी में डालने के बाद इसे हम अलट पलट लेंगे, जिससे ये खूब बढ़िया से चाशनी सोख हो जाए। तो कितनी बढ़िया launglata बनके तैयार हुई है, बिल्कुल ही बाज़ार की तरह से। तो आप देख सकते हैं कि चाशनी सोख होने के बाद ये कैसी दिखाई दे रही है, एकदम बाज़ार जैसी क्रिस्पी और रस से भरी हुई launglata बनके तैयार है। तो अब मैं इसे एक प्लेट में भी सर्व करके दिखा रही हूँ कि इसका कलर कितना बढ़िया है और साथ में ये कितनी क्रिस्पी भी है, कहीं से भी ये बाज़ार से कम नहीं है।
वैसे तो इस पर गार्निशिंग की कोई ज़रूरत नहीं है, लेकिन अगर आप चाहें तो इसके ऊपर थोड़े से काजू और बादाम के टुकड़े इस तरह से डाल सकते हैं। तो देखा दोस्तों, आपने घर पे ही एकदम बाज़ार जैसी परफेक्ट launglata बनके तैयार है। तो एक मैं तोड़ के भी आपको दिखा रही हूँ कि इसकी स्टफिंग और कितनी जूसी launglata बनके तैयार है और साथ में क्रिस्पी भी है। तो दोस्तों, आपको अगर मेरी launglata की वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक ज़रूर करें और साथ ही में अपने फैमिली फ्रेंड्स के साथ शेयर भी करें, जिससे वो भी घर पे इस तरीके से launglata को बना करके एंजॉय कर सकें। और हाँ, अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को ज़रूर ही सब्सक्राइब कर दें। मिलते हैं फिर किसी और नई रेसिपी के साथ। Thank you.